दोस्तों, अभी तक की सबसे बड़ी खबर आ रही है, लॉरेंस बिश्नोई। जी हाँ, हम उसी लॉरेंस बिश्नोई की बात कर रहे हैं जिसने जेल में बैठे-बैठे कितने ही भयानक कांड किए हैं। लॉरेंस बिश्नोई 2014 से लेकर अभी तक जेल में बंद है और इतना ही नहीं, ये अभी तक रुकने का नाम नहीं ले रहा है। अब लॉरेंस बिश्नोई ने हमारे पीएम नरेंद्र मोदी को भी थ्रेट करना शुरू कर दिया है। ये सब लॉरेंस बिश्नोई की बहुत ही सोची समझी साजिश है ताकि वो जेल से आजाद हो सके। उसने भारत के पीएम नरेंद्र मोदी से अपनी मांग रखी है। ये वही लॉरेंस बिश्नोई है जिसने ना जाने कितने एक्टर्स और पॉलिटिशियंस की जान ली है और वो भी जेल में बैठे-बैठे। इसके हजारों से ज्यादा कनेक्शंस और शूटर्स ऑल ओवर भारत में मौजूद हैं, जिनसे ये जेल में बैठे-बैठे ही जानकारी निकलवाता है और साथ ही मर्डर भी करवाता है। इसके द्वारा कराए गए सिद्धू मूसेवाला के मर्डर से हम सभी अच्छी तरह वाकिफ हैं। और फिर सलमान खान को मारूंगा, ऐसे ही मर्डर केस को लेकर इस बार लॉरेंस बिश्नोई ने बहुत बड़ी धमकी दी है, जो कि सीधे पीएम नरेंद्र मोदी पे आया है। अभी तक इसने कोई कम कांड नहीं किए थे और अब इसने भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को धमकी भरे ईमेल भेजकर डराना शुरू कर दिया है। कहा जा रहा है कि सेंट्रल सोसाइटी एजेंसी को ईमेल मिला है, जिसमें कह रहा है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की हत्या का प्लान बनाया जा रहा है। इसमें यह भी लिखा है कि पीएम नरेंद्र मोदी अहमदाबाद स्टेडियम को उड़ा दिया जाएगा। इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने 500 करोड़ की मांग की है और साथ ही लॉरेंस बिश्नोई को आजाद करने की मांग इसमें रखी जा रही है। कहा जा रहा है कि सेंट्रल सिक्योरिटी एजेंसी ने इस थ्रेट भरे ईमेल को रिपोर्ट कर दिया है। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए को इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई है और लॉरेंस बिश्नोई को अब कड़ी निगरानी में रखा जाएगा। और जो ईमेल आया था वो ये था कि तुम्हारी सरकार से हमें 500 करोड़ और साथ ही जेल से लॉरेंस बिश्नोई की हमें आज़ादी चाहिए, नहीं तो कल हम नरेंद्र मोदी के साथ नरेंद्र मोदी स्टेडियम को भी उड़ा देंगे। हिंदुस्तान में सब कुछ बिकता है तो हमने सब खरीद लिया है, कितना भी कोशिश कर लो हमसे नहीं बच पाओगे। दोस्तों, जैसा कि भारतवासियों को अब तक इंतजार था आईसीसी वर्ल्ड कप का, वो इंतजार भी अब खत्म हो चुका है। बीते थर्सडे को ही इसका उद्घाटन हो चुका है। 5 अक्टूबर को ही इसका पहला मैच इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया था, जो कि दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम नरेंद्र मोदी स्टेडियम में हुआ था, जो कि भारत और भारतवासियों के लिए बहुत ही गर्व की बात है। पर 24 घंटे पहले मिले इस धमकी भरे ईमेल ने बहुत ही गहरा असर छोड़ा है, क्योंकि अगर उन्होंने इस क्रिकेट स्टेडियम को बम से उड़ा दिया तो भारत की सिक्योरिटी पे बहुत ही बड़ा सवाल उठ जाएगा। साथ ही मुंबई पुलिस ने बोला है कि अहमदाबाद स्टेडियम की सिक्योरिटी बहुत ही ज्यादा बढ़ा दी गई है, क्योंकि वर्ल्ड कप का अभी एक और मैच हुआ है और कई मैच बाकी हैं। और ये धमकी भरे ईमेल कहां से आए हैं ये भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है। सुनने में आ रहा है कि लॉरेंस बिश्नोई ने अपने खास दोस्त गोल्डी बरार के साथ मिलकर ये धमकी भरे ईमेल भेजे हैं और अगर उनकी मांग पूरी नहीं हुई तो क्या कोई कांड होना निश्चित है, इसके बारे में अभी तक ये खबर पक्की नहीं है, पर इसे नजरअंदाज भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि लॉरेंस बिश्नोई ने जब सलमान खान को धमकी दी तब उनकी सिक्योरिटी कई गुना बढ़ा दी गई थी। सुनने में आया था कि सलमान खान दुबई भी चले गए थे अपनी सेफ्टी के लिए। पीएम मोदी को धमकी भरा ये ईमेल कहां से आया और किसने किया है, अभी तक इसकी खबर हाथ नहीं लगी है, पर एनआईए पूरी कोशिश कर रहा है। इस न्यूज़ से जुड़े अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Pulse Profit को और हमारे साथ जुड़े रहें।